हमारी कंट्री इंडिया के बारे में बहुत से इंट्रेस्टिंग बात आप सब जानते होंगे लेकिन आज मैं आपको कुछ ऐसे फैक्स के बारे में बताऊंगी जिससे सुनके आपको हमारे देश पे और भी ज्यादा गर्फ होगा तो चले शुरू करते हैं और जानते हैं इंडिया के बारे में और कई 30 इंट्रेस्टिंग फैक्स लेकिन अब आके बढ़ने से पहले हमारे चानल से लेटिस्ट अपडेट पाने के लिए हमारी चानल आज काई गुरू को सब्सक्राइब करना ना पूले यर 1968 इंडिया में एक्सपेरिमेंटल टाउन्षिप की शुरूआत हुई थी जिसे और उविल कहते हैं ये टाउन साउंड इंडिया में लोकेटिड है इस टाउन को बनाने की खास वज़ा थी कि सब लोग एक अप्था साथ रह सकें और उविल ऐसा टाउन है जहां पे लोग कास्ट, रिलिजिन, पॉलिटिक्स, नेशनालिटी इन सब में मानते नहीं है उनका बस इतना मकसद है कि सबी लोग साथ में शान्ती से रह सकें ये बात सुनने पे काफी लोगों को देश पे गर्भी हुआ होगा Year 1963 में इसरो ने First Rocket Triventrum के बाहरी इलाके थुमबा में एक चर्च है जहां से First Rocket launch किया था उस वक्त इंडिया का सबसे First Rocket बाइसिकल से ट्रांस्पोर्ट किया था बात भी ये साइकल का launching pad विक्रम साराभाई Space Center नाम से जानने लगा Year 2014 में 43,000 Indian citizens दुनिया का largest human flag बनाने के लिए एकटा हुए थे और इस flag के लिए इंडिया ने Guinness World Record बनाई था ये सची करण महसूस करने की बात है कि हमारे देश में काफी बार कास्ट पर जग्डे होते हैं लेकिन इस flag को बनाने में सबी कास्ट के लोग एकटा हुए थे शायदे फ्रैक्ट आज तब किसी को पता नहीं होगा Year 1999 में कैलकता में पहली बार गेव प्राइड परेड हुआ था इस परेड में सिर्फंदर प्रांसजेंडर लोग थे लेकिन इस परेड ने पूरी कंट्री को एक संदेश दिया हम यहां हैं, हम विशित्र हैं, लेकिन हमें खुट पर गर्व है ये संदेश इन लोगों ने देश को दिया था इंडिया के क्लासिकल डांसेस, 2000 साल से देश के ट्रडिशनल डांस फॉर्म है और ये डांस फॉर्म हमारे कंट्री की डाइवर्सिटी और कल्चर को सेंबलाइज करता है इंडिया में कुछ यंग एंट्रोप्रोनेर ऐसे हैं, जिन्होंने खुद की हिम्मत और मेहनत से मल्टी बिलियन डॉलर बिसनेस किये हैं पूरे वर्ल्ड में हाइस्ट बैकल फीड सीयाचन है, जिसे इंडियन आमी कंट्रोल करती है पैरेस का आइफिल टार काफी लोगों को पसंद है, लेकिन ये बताते हुए खुशी होती है कि जम्मो कश्मीर के आर्क शेप चनाब रिज आइफिल तावर से 35 मीटर टॉल है ये बिज चनाब रिवर के 1178 फीट हाइट पे बनाया गया है कबटी के शुरुवात इंडिया से हुई थी और इंडियन नैशनल कबटी टीम ने अब तक सारे वर्ल कप्स शीते हैं इसके सिवा हमारे देश पे गर्फ होने की एक और बात है कि वोमेंस कबटी टीम ने भी कबटी वर्ल कप्स शीते हैं 11 जुलाइ 2016 में इंडिया ने बहुत ही अबेजिंग काम किया था उत्तर प्रदेश में 8 लैक वॉलिटर्ज ने 15 मिलियन ट्रीज एक दिन में प्लांट किये थे और उस वक्त के ये एक इनीज वर्ल रेकॉर्ड बन गया था इंडिया ने फॉरेन कंट्रीज में भी बहुत अच्छा प्रोक्रेस किया है अमेरिका में 38% लॉक्टर्स इंडियन से 12% साइंटिस्ट इंडियन है इसके सिवा नासा में 36% एंप्लॉईस इंडिया के है सिलिकॉन वैली और वाशिंटन दीसी में लगपक 49% हाई-टेक स्टार्टप इंडियन या इंडियन अमेरिकन्स ने ओन किये है क्या आप जानते हैं हमारे इंडिया में टूटल तुप्रे रोड है युएसे के बाद इंडिया का रोड नेटवर्क पूरे वर्ल में सेकंड लाजस्ट है 1.9 मिलियन रोड के कारण इंडिया में ट्रावलिक करना काप्री कन्विनियन होता है हमारे इंडिया के ग्रेट एरोसपेस साइंटिस्ट एपीजे अफदुल का नाम इंडिया में यूगा की शुरुबात हुई थी अभी इंडिया में यूगा का इंपोर्टेंस वैसा ही है इंडिया का स्पेस प्रोग्रम बजट की कमी होने के बावजूद दुनिया के टॉप 5 स्पेस प्रोग्रम में आता है इंडिया का मोस्ट फेवर्स गूल्डन टेंपल हर रोज एक लाख लोगों को वेजिटेरियर मील देता है इसमें सबसे बेस्ट बात है कि इस टेंपल में खाना किसी भी धर्म जाती के लोगों को देते है सबसे पहले युनिवर्सिटी की शुरुवात इंडिया से हुई थी इंडिया की सबसे फर्स इंवर्सिटी जिसका नाम तक्षशीला था हमने प्लास्टिक सर्जरी के बारे में बहुत सुना है आज के वक्त में टेक्नोलोजिकल एक्विपमेंट से प्लास् assistance surgery काफी advance हुई है लेकिन प्लास्टीक सर्चरी की शुरुबात 4,000 साल पहले इंडिया में हुई थी कुछ सालों पहले इंडिया में सबसे ज्याधा post offices थे जैसे technology अपग्रेड होने लगी वी एश शिवा अयादौरी ने सोचा जिस देश में post office ज्याना है वो देश टेकनोलोजी में पीछे नहीं रह सकता है इसलिए सिर्फ 14 साल की एज में वी एश शिव अयादौरी ने electronic mail software invent किया जसकारण आज हम दुनिया में कहीं भी कुछ सेकंड्स में letter mail के दुवारा फेल सकते हैं इंडिया की वारनजी सिटी वॉल्ड में सबसे oldest inhabited city है जहाँ पे भगवन बुद्ध के टाइम से हिंदू, बुद्धिस्ट और जयन धरम के लोग रहते आ रहे हैं ये इंडिया के बारे में कुछ ऐसे factory जिस्से हम सेदिस्टों में ज़रूर्व बता आई और अगर आप सबको हमारे ये वीडियो पसंद आया होगा तुसे लाइक, शेर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और अगले वीडियो तक के लिए अलविदा दोस्तों धन्यवाद